Hello friends, welcome to my channel Tasty Treasure.
आज हम बनाएंगे संक्रांति के लिए खास til और mawa ki barfi. ये बर्फी खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और बहुत ही सॉफ्ट बनकर तैयार होती है और इसे आप बहुत ही कम INGREDIEMTS के साथ घर पर ही बड़ी ही आसानी के साथ झटपट से बना सकते हैं और साथ ही इसे आप एक हफ्ते तक स्टोर भी कर सकते हैं।
तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। वीडियो आपको पसंद आए इसे Like करें, शेयर करें और मेरे चैनल को Subscribe करना ना भूलें।
til और mawa ki barfi बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 250 ग्राम यानी कि 2 cup सफ़ेद धुले हुए til लिए हैं। इसके साथ ही मैंने यहाँ पर 300 ग्राम यानी कि 1.5 cup mawa लिया है और साथ ही मैंने 300 ग्राम यानी कि 1.5 cup पाउडर Sugar ली है। गार्निशिंग के लिए पिस्ता और बादाम की कतरन और इसके साथ ही खुशबू के लिए आधा छोटा चम्मच इलायची पाउडर लिया है। सबसे पहले हम til को ड्राई रोस्ट करेंगे। इसके लिए मैंने एक कढ़ाई को हल्का गर्म कर लिया है। गैस की फ्लेम हम यहाँ पर लो टू मीडियम कर देंगे और इसके बाद कढ़ाई में til को डाल देंगे और til को लो टू मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए भून लेंगे। Til को हमें बहुत ज़्यादा भी नहीं भूनना है, इन्हें बस हम हल्का सा कलर चेंज होने तक ही भूनेंगे। Til को यहाँ पर हमें लगातार चलाते हुए ही भूनना है। ये बहुत ही जल्दी भुन जाते हैं। ये लगभग 4 से 5 मिनट में ही रोस्ट होकर तैयार हो जाते हैं। Til को हम तब तक भूनेंगे जब तक कि इनका कलर हल्का सा चेंज ना हो जाए और साथ ही हमारे til थोड़े फूल जाएं। Til को रोस्ट करते हुए हमें लगभग 3 से 4 मिनट हो चुके हैं और til हल्के हल्के फूलने लगे हैं। इस स्टेज पर हम गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो करेंगे और इसके बाद हम लो फ्लेम पर til को 1-2 मिनट के लिए और भून लेंगे। और 2 मिनट के बाद आप देख सकते हैं कि हमारे til अच्छे से भुन गए हैं। इनका कलर भी हल्का सा चेंज हो गया है और साथ ही til फूल भी गए हैं। बहुत ज़्यादा भी हमें इन्हें नहीं भूनना है। अगर til को हम बहुत ज़्यादा भूनते हैं तो ये कड़वे हो जाएंगे। गैस की फ्लेम हम यहाँ पर बंद कर देंगे और til को एक प्लेट में निकालकर ठंडा होने के लिए रख देंगे। और जब हमारे til ठंडे हो जाएं तो हम इसमें से एक चौथाई हिस्से को अलग निकाल लेंगे और बचे हुए til को हम एक मिक्सर जार में डाल लेंगे और इन्हें दरदरा पीस लेंगे। Til को बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करना है। Til को पीसने के लिए मिक्सी को लगातार ना चलाएं। अगर आप लगातार ज़्यादा देर तक मिक्सी चलाएंगे तो til में से ऑयल रिलीज हो जाएगा। तो आप मिक्सी को थोड़ी देर चलाएं, बंद कर दें, फिर हल्का सा चलाएं, फिर बंद कर दें और इसी तरह से til को पीसें। और ये देखिए, यहाँ पर til को मैंने दरदरा पीस लिया है, बिल्कुल भी बारीक नहीं किया है। और इन्हें भी एक साइड पर रख दें। फिर से मैंने वही कढ़ाई ले ली है और अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक छोटा चम्मच Desi Ghee. जब घी मेल्ट हो जाए तो गैस की फ्लेम को मीडियम कर दें और इसके बाद इसमें mawa डाल दें।
और मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए मावा को सॉफ्ट होने तक भून लें। फ्रेंड्स, मावा आपको मार्केट में किसी भी डेयरी की शॉप पे बहुत ही इजीली मिल जाएगा, लेकिन अगर आप घर का मावा यूज़ करना चाहते हैं तो आप डेढ़ लीटर दूध को गर्म कर लीजिए और इसे मावा बना लीजिए। मैं यहाँ पर होममेड मावा ही यूज़ कर रही हूँ। मावा बनाने की रेसिपी आप मेरे चैनल से भी देख सकते हैं, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। अगर आप घर का मावा यूज़ कर रहे हैं तो ये एक दो मिनट में ही सॉफ्ट हो जाता है। और ये देखिए, एक दो मिनट में ही हमारा मावा एकदम सॉफ्ट हो गया है। और अब हम इसमें चीनी भी ऐड कर देंगे और चीनी को भी मावा के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसे मेल्ट होने तक भून लेंगे। फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर पीसी हुई चीनी यूज़ कर रही हूँ, ये बहुत ही जल्दी मेल्ट हो जाती है। इसके लिए मैंने चीनी को एक मिक्सर जार में डाल लिया था और उसे पीस लिया था। एक दो मिनट में ही हमारी चीनी मावा के साथ मेल्ट हो जाएगी। और ये देखिए, यहाँ पर हमारी चीनी भी मावा के साथ अच्छी तरह से मेल्ट हो गई है और साथ ही इसमें बबल्स भी आने स्टार्ट हो गए हैं। अब हम गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे और हमने जो तिल पीस कर रखे थे उसे हम इसमें ऐड करेंगे। और इसके साथ ही हमने जो साबुत तिल बचा कर रखे थे उसे भी हम इसी में ऐड कर देंगे और इन सबको बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर हमें गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो रखना है और लो फ्लेम पर ही हमें इन्हें मिक्स करना है। और इन सबको मिक्स करते हुए हम हल्का सा और भून लेंगे जब तक कि हमारा ये जो मिक्सचर है ये जमने वाली कंसिस्टेंसी में ना आ जाए। और ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने सारी चीज़ों को लो फ्लेम पर एक दो मिनट के लिए और भून लिया है। और आप देख सकते हैं कि हमारा मिक्सचर अब गाढ़ा हो गया है और साथ ही ये जमने वाली कंसिस्टेंसी में भी आ चुका है। गैस की फ्लेम हम यहाँ पर बंद कर देंगे। और इसके साथ ही मैं इसमें डाल रही हूँ आधा छोटा चम्मच इलायची पाउडर। और इलायची पाउडर को भी हम इसमें मिक्स कर लेंगे। इलायची पाउडर डालने से इसमें बहुत ही अच्छी खुशबू आती है और इसका जो टेस्ट है वो भी बढ़ जाता है और साथ ही बर्फ़ी की शेल्फ लाइफ भी थोड़ी बढ़ जाती है। और ये देखिए, यहाँ पर मैंने इलायची पाउडर को भी मिक्सचर के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। यहाँ पर एक ट्रे को मैंने पहले से ही घी से ग्रीस करके रखा हुआ है और तैयार मिक्सचर को अब हम ट्रे में डालेंगे और एक स्पैचुला की हेल्प से इसे ट्रे में फैला लेंगे। जितना पतला या मोटा आपको बर्फ़ी को रखना है उसके हिसाब से आप इसे फैला लें। और इसके बाद बादाम और पिस्ता की कटिंग से इसे डेकोरेट कर लें। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप नहीं डालना चाहते हैं तो आप इसे स्किप कर दें, लेकिन बादाम और पिस्ता का जो टेस्ट है वो बर्फ़ी में बहुत ही अच्छा लगता है और साथ ही इससे हमारी बर्फ़ी दिखने में भी बहुत सुंदर दिखती है। और इसके बाद एक स्पैचुला की हेल्प से बादाम और पिस्ता की कतरन को हल्के से दबा दें, जिससे कि ये बर्फ़ी के अंदर सेट हो जाए। और ये देखिए, लग रही है ना हमारी बर्फ़ी बहुत ही टेम्पटिंग। और अब हम इसे एक साइड पर ठंडा होने के लिए रख देंगे, जिससे कि हमारी बर्फ़ी अच्छे से सेट हो जाए। और जब ये थोड़ा ठंडा होकर सेट हो जाए तो हम इसके पीसेस काट लेंगे। आप अपने मनपसंद साइज या शेप में बर्फ़ी के पीसेस काट सकते हैं।
ये बर्फ़ी खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और बहुत जल्द बनकर तैयार हो जाती है। और हफ्ते भर तक आप इसे बिना फ्रिज के भी स्टोर कर सकते हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने सारे पीसेस काट लिए हैं और ये कितनी सॉफ्ट बनी है, मैं आपको दिखाती हूँ। इस संक्रांति पर आप भी अपने मेहमानों के लिए ये तिल और मावा की बर्फी ज़रूर बनाएं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने व्यूज़ मेरे साथ शेयर करें।